नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 7 जुलाई 2021 और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस की important News और Explained page से इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो अभी हम Discuss करने वाले हैं। फर्स्ट न्यूज़ जो हम Discuss करेंगे वो ये है, governor reshuffle, new ministry clears deck for cabinet expansion. तो अभी नई मिनिस्ट्री इंट्रोड्यूस की जा रही है। आज अभी जो शपथ समारोह अभी चल ही रहा है, मैंने अभी टीवी में देखा है, तो मिनिस्ट्री ऑफ कॉपरेशन अनाउंस हुई है अभी। एक तो ये, साथ में गवर्नर्स को चेंज किए गए हैं अलग अलग स्टेट के जो भी हैं। तो देखो इस रिपोर्ट में, इस न्यूज़ में तो इतना कुछ काम का है नहीं है जो हमें एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से लर्न करना हो। इसमें एक दो चीज़ें हैं वो देखेंगे और कुछ आउटकम जो आपको, आ, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको लक्ष्मीकांत से रिवाइज करना है वो मैं बताऊंगा। दूसरा मुद्दा है इधर कि डिलिमिटेशन को लेकर के बातचीत चल रही है जम्मू एंड कश्मीर में, उसमें अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ के क्या ओपिनियन है वो जानेंगे। तीसरा इधर आप देख सकते हो चाइना के ऊपर नज़रें हैं। अभी दलाई लामा का बर्थडे था तो उस पर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने भी विशेष दिए और पब्लिक में ओपन ओपनली कहा है कि दलाई लामा जी से बातचीत हुई है और मैंने उनको विश किया है, उनके जन्मदिन की मुबारकबाद दी है, ऐसा करके। तो ये ओपन पब्लिक में आना ये एक सिग्निफिकेंट कदम है जिसमें आप देख सकते हो कि एक तरफ हमारा चाइना के साथ में स्टैंड ऑफ है और दूसरी तरफ आप देख सकते हो कि आ, पहले जब चाइना के साथ हमारे रिलेशन अच्छे थे पिछले साल से पहले, कोविड आउटब्रेक होने से पहले, जब वो ईस्टर्न लद्दाख में चाइना ने एग्रेशन दिखाया, उसके पहले जो रिलेशन थे उस टाइम पर हम दलाई लामा से बातचीत को इतना पब्लिकली ओपनली नहीं बोलते थे, ठीक है। बाकी देखो और तो दो सोल्जर्स मिले हैं आईएसआई जो पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी है उसके साथ में लिंक के लिंक को लेकर के, तो ये बताया हुआ है। इधर कंवर यात्रा को कैंसिल किया जा चुका है, ठीक है, कि कुंभ के टाइम पे हमें पता है सेकंड वेव कितनी ज़्यादा आउटब्रेक हुई थी, तो ऐसे में अब उत्तराखंड में कंवर यात्रा इसको कैंसिल कर दिया गया है। तो कंवर यात्रा के बारे में आप ज़रूर एक बार पढ़ोगे क्योंकि art and culture point of view से इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। ट्विटर वाला मुद्दा देखो बार बार चल रहा है, ज़्यादा नहीं देखेंगे। इसके अलावा अगर आगे देखें न्यूज़ को तो एक सेकेंड रुकिए, ये देखिए एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि राजस्थान में एक और टाइगर रिजर्व अभी डिक्लेयर कर दिया गया है। तीन टाइगर रिजर्व हो हो गए हैं, चार टाइगर रिजर्व जिनमें तीन को कनेक्ट किया जा रहा है। जानेंगे, पूरा अच्छा आर्टिकल है। और एक ये राजस्थान के लिए इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो लास्ट में Discussion में ले लेंगे एक। इसके अलावा आगे देखें, सुप्रीम कोर्ट ने एक प्ली को रिजेक्ट कर दिया जिसमें ये डिमांड की जा रही थी कि जगन्नाथ रथ यात्रा जो है वो पुरी के अलावा किसी दूसरी सिटी में इम्प्लीमेंट करें। तो देखो यहाँ पे तो सुप्रीम कोर्ट ने जो करना था कर दिया। अब सवाल हमारे लिए क्या है वो ये कि जगन्नाथ रथ यात्रा के बारे में आप ज़रूर पढ़ोगे, ये आर्ट एंड कल्चर के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पर क्वेश्चन आ सकते हैं और आते भी हैं कई बार, ठीक है। आगे चलते हैं।
Explain page पे देखो ये वाला आर्टिकल है, इसमें तो लम्बदा नया वेरिएंट आया है कोरोना का। देखो इसके केसेस जो हैं वो पेरू में ज़्यादा है, ठीक है, पेरू साउथ अमेरिकन कंट्री, वहाँ पर तो ज़्यादा कुछ हम देखेंगे। डेल्टा वेरिएंट देखें और इसराइल का लेटेस्ट डेटा देखें तो फाइजर वैक्सीन को लेकर के वहाँ पर डेटा रिलीज हुआ है। तो ये देखो कोविड से रिलेटेड ही आप खुद ही देखोगे इसको। हम देखेंगे इन दोनों आर्टिकल्स को, एक तो restaurants versus Swiggy and Zomato क्या है मुद्दा जानेंगे। एक सी संकरण कौन है जिनके ऊपर अभी करण जौहर ने मूवी बनाने की बात की है, जानेंगे इसके बारे में भी। इसके अलावा इकोनॉमी पेज पे एक न्यूज़ हम थोड़ा डिटेल में देखेंगे जिसके बारे में थोड़ा आइडिया कल ले लिया था हमने, जिसमें department of department for promotion of industrial and internal trade की जो बात, जो डिपार्टमेंट है, उन्होंने अभी जो open network for digital commerce ONDC establish करने के लिए अभी पैनल को कॉन्स्टिट्यूट किया है, नाइन मेंबर पैनल है। तो क्या क्या प्रोविज़न होंगे, ओपन सोर्सिंग का मतलब क्या होता है, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे जानेंगे। जीएसटी का जो ये डेटा से रिलेटेड है कि पिछले 10 महीनों में लोवेस्ट कलेक्शन रहा है जीएसटी का, पर हाँ पिछले साल जून में जो था कलेक्शन जीएसटी का, उसके कंपैरिजन में ये जून महीने का अच्छा रहा है, ये बताया जा रहा है। तो जीएसटी कलेक्शन को लेकर के है, बस केवल एक ट्रेंड देखेंगे इसका हल्का सा, आप देख सकते हो कि पिछले, वो भी अब सालों में नहीं है महीनों में है, तो इतना इंपॉर्टेंट बनता नहीं है। डिस्कॉम्स को बोला है कि भाई आप एग्जिट करने के लिए बिल्कुल फ्री हो कि आपने किसी भी कंपनी के साथ में परचेज मतलब पावर परचेज पैक्ट किया हुआ है, उससे आप विड्रॉ कर सकते हो। जानेंगे क्या है पूरा मुद्दा। इसके अलावा बॉन्ड यील्ड देखो फिर से राइज हो रही है 6.18%, इसका क्या इफेक्ट रहेगा वो जानेंगे। बाकी तो देखो और भी इतनी ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ लग रही नहीं है जो कि हमें डिस्कस करनी हो इस पर्टिकुलर पेज से। इसके अलावा वर्ल्ड पेज पे एक बार थोड़ी सी समरी ले लेंगे कहाँ पर क्या चल रहा है। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं डिटेल में। देखो फर्स्ट न्यूज़ है, एक तो नई मिनिस्ट्री स्टार्ट की जा रही है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉपरेशन। दूसरा इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, गवर्नर्स को रिशफल किया जा रहा है। तो आप इससे रिलेटेड आपको गवर्नर्स वाला जो चैप्टर है एम लक्ष्मीकांत में वो रिवाइज कर लेना। इसके अलावा जो इसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो एक यही है कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की जो स्ट्रेंथ है वो कितनी हो सकती है, तो लोकसभा की जितनी स्ट्रेंथ है उसका 15% ज़्यादा से ज़्यादा, उससे कम भले ही हो जाए, ज़्यादा नहीं होंगे। और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में से ही आप कैबिनेट निकालते हो, ठीक है। तो कैबिनेट और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में एक टेब-, टेबुलर फॉर्म में डिफरेंस दिया हुआ है एम लक्ष्मीकांत में, उस डिफरेंस को अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। तो ये था, इसमें ज़्यादा कुछ काम करनी है क्योंकि रीशफलिंग हो रही है। जो पुराने मिनिस्टर्स हैं उनके हाथ में कईयों के दो दो तीन तीन मिनिस्ट्रीज थी, तो उनका लोड कम करना, नए चेहरों को, नए लोगों को, या फिर जो यंगस्टर्स हैं उनको नई अपॉर्चुनिटी देना जिससे कि वो और नया काम सीख सकें, वो सारी चीज़ें करने के लिए रीशफलिंग होती रहती है, चेंजेस आते रहते हैं कैबिनेट में, ठीक है।
डिलिमिटेशन की बात आ रही है जम्मू एंड कश्मीर में, तो कांग्रेस ने ये कहा कि अभी अगर आप डिलिमिटेशन करते हो, बोले इसका यूज़ कुछ नहीं है, पहले स्टेटहुड रिस्टोर करो। तो अलग अलग पार्टी के अपने अपने ओपिनियन है। हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि भाई डिलिमिटेशन अगर होता है या स्टेटहुड रिस्टोर किया जाता है तो उसके पीछे क्या प्रोसीजर होता है, तो जानते हैं इसमें आगे। देखो, अगर जम्मू एंड कश्मीर को रिस्टोर किया जाता है स्टेटहुडशिप, तो ऐसे में हमें एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि सेंट्रल गवर्नमेंट को एक और लेजिस्लेशन नया इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा पार्लियामेंट में, जिसमें आर्टिकल थ्री के तहत एक लेजिस्लेशन पास होगा। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल तीन के तहत चेंजेज आएंगे और रिस्टोर की जाएगी स्टेटहुड को। ठीक है, अब जैसे कि हमें पता है कि कश्मीर री जम्मू एंड कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2019 आया था। इसमें क्या था, इसमें प्रोविज़न थे कि हाँ state of Jammu and Kashmir को डिवाइड, एक तो यूटी में कन्वर्ट किया जाएगा, दो यूटीज़ बना दी गई थी। तो आर्टिकल थ्री के तहत रीस्टोर होगी अगर जम्मू एंड कश्मीर को स्टेटहुड रीस्टोर की जाती है, तो एक नया लेजिस्लेशन जाना माना जाएगा। अब सवाल यह आ जाता है कि आर्टिकल थ्री के तहत अगर कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस लाए जाते हैं या स्टेट एक किसी यूटी को स्टेटहुड दी जाती है, तो क्या इसे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट माना जाएगा? आर्टिकल 368 जिसमें कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किए जाते हैं, क्या उसके तहत ये प्रोविज़न होगा या नॉर्मल लेजिस्लेशन ला करके भी सिंपल मेजोरिटी के आधार के ऊपर भी ये काम किए जा सकते हैं? ये बहुत बड़ा सवाल है, आंसर ढूंढना इसका, ठीक है। और जो अच्छा कमेंट लगेगा, सही आंसर होगा, उसको मैं पिन कर दूंगा, ओके। बाकी आप ढूंढो इसका जवाब, ये क्वेश्चन निकल रहा है यहाँ से। बाकी तो देखो अलग अलग पार्टीज़ के अपने अपने स्टेटमेंट हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस अब्दुल्लाह की जो पार्टी है वो उनका ये कहना है कि ट्रांसपेरेंसी की ज़रूरत है और 2026 से पहले डिलिमिटेशन हो। जब 2026 का अभी लगाया हुआ आपको पता है कि जो अमेंडमेंट एक्ट आया था, मुझे याद नहीं आ रहा कौन सा था वो, हंड्रेड एट्टी नाइन्टी समथिंग, आप बताना मुझे कि कौन से अमेंडमेंट एक्ट के तहत कॉन्स्टिट्यूशन के फिक्स की हुई है लोकसभा राज्यसभा की सीटों को, जिसमें कि अब डिलिमिटेशन किया जाएगा। मुझे थोड़ा सा यार ये फैक्चुअल चीज़ें थोड़ी सी प्रॉब्लम रहती है मेरे साथ में, पर आपको तो याद करनी चाहिए, ठीक है। तो वो थोड़ा सा देख लेना। तो आप बताओगे मुझे कमेंट बॉक्स में कि कौन से अमेंडमेंट एक्ट के तहत फिक्स की गई थी लोकसभा और राज्यसभा की सीटों को कि 2026 के बाद में ही चेंज किए जाएंगे नंबर ऑफ सीट्स में, ठीक है। तो 2026 में जब चेंजेस लाए जाएं तो नेशनल कॉन्फ्रेंस का ये कहना है कि ट्रांसपेरेंसी बरतो, ठीक है। दूसरा कांग्रेस कहता है, कांग्रेस की तरफ से ये बात है कि स्टेटहुड जल्दी से जल्दी दो। पीडीपी कहती है स्टेटहुड दो और साथ में कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स उठाओ जिससे कि लोगों के मन में आपके लिए विश्वास आए। कम्युनिस्ट सीपीएम जो है वहाँ पे उनका ये कहना है कि आपका जो 2011 का सेंसस डेटा है उसके हिसाब से कैलकुलेशन करो। अब 2026 में आपको पता ही है कि जो सेंसस अप्लाई होगी तो वो कौन सी होगी, 2021 की। वो बात अलग है कि 2021 का सेंसस अभी तक कंडक्ट नहीं हुआ है, पर कोविड जैसे ही थोड़ा सा कंट्रोल में आएगा तो सेंसस तो देखो एक हर डिकेडल प्रोसेस है, हर दस साल में होता है, तो वो तो होना ही है, उसमें डाउट ही नहीं है। तो ऐसे में 2026 का आप देखो कि चेंज 2026 में डिलिमिटेशन हो, तो उसके लिए भी सीपीएम तो ये बोल रही है कि क्या कि 2011 के सेंसस दो, अपने अपने हैं भाई। पीपल्स कॉन्फ्रेंस का ये कहना है कि फेयर तरीके से करो और कॉन्स्टिट्यूएंसीज में आगे मतलब कुछ भी ऐसा काम मत करो जिसकी वजह से कोई परेशानी हो। और अपनी पार्टी जो कि प्रो बीजेपी है वो कहती है कि प्रोसेस को एक्सपीडिएट करो, जल्दी से ख़त्म करो। तो ये अपने अपने पॉलिटिकल इश्यूज हैं। हमें जो पढ़ना था वो मैंने आपको दो क्वेश्चन बता दिए और आर्टिकल थ्री के तहत ये चेंजेस आएंगे जो कुछ भी आएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट जो न्यूज़ है वो है देखो कि स्टेट गवर्नमेंट को अभी अप्रूवल दे दिया गया है कि वो टाइगर कॉरिडोर डेवलप कर सकती है तीन टाइगर रिजर्व्स को कनेक्ट करके, जिसमें एक तो रणथंभौर हो जाएगा, एक हो जाएगा रामधारी रामगढ़ विषधारी और एक हो जाएगा मुकुंदरा हिल्स। ये तीनों के तीनों जो टाइगर रिजर्व्स हैं ये राजस्थान में लोकेटेड हैं, आप ध्यान रखें, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है ये। तो अभी क्या है कि राजस्थान में देखो तीन टाइगर रिजर्व्स पहले से चल रहे थे, आ, मतलब दो टाइगर रिजर्व्स मेनली चल रहे थे, अब तीन हो गए, नहीं तीन चल रहे थे अब चार हो गए, सॉरी। तो तीन कौन कौन से थे पहले, एक तो सरिस्का टाइगर रिजर्व, दूसरा था रणथंभौर और तीसरा था मुकुंदरा हिल्स। ये तीनों के तीनों टाइगर रिजर्व्स राजस्थान में लोकेटेड हैं। और अब चौथा चौथा जो है वो रामधारी र, आ, रामगढ़ विषधारी, इसको और ऐड कर दिया गया, तो राजस्थान में टोटल चार टाइगर रिजर्व हो जाएंगे। अब इसमें जो रणथंभौर है वो लोकेटेड है सवाई माधोपुर में, ठीक है, राजस्थान का एक डिस्ट्रिक्ट है सवाई माधोपुर। उसके बाद में जो रामगढ़ विषधारी है वो बूंदी में आ जाता है और फिर उसके बाद में मुकुंदरा हिल्स कोटा वाले रीजन में आ जाता है। बोले इन तीनों को कनेक्ट करके एक टाइगर कॉरिडोर क्रिएट किया जाएगा। इससे क्या होगा, टाइगर्स को मूव करने में परेशानी नहीं होगी। तो टाइगर रिजर्व्स में अगर क्वेश्चन पूछ ले कि भाई Ramgarh Vishdhari tiger reserve recently news में था, ये कहाँ पर है, तो आप बता दोगे राजस्थान में। रणथंभौर टाइगर रिजर्व के बारे में आपने पढ़ ही लिया होगा, कई बार आता रहता है, और मुकुंदरा हिल्स भी यहीं पर है। ठीक है, तो बाकी चीज़ें देखो जो मेन मेन थी वो मैंने बता दी, यही है मेन कंटेक्स्ट। आगे चलते हैं। और ये अप्रूवल किसने दिया है, ये देखो union minister of environment, union ministry of environment and climate change ने ये अप्रूवल दिया है इसके लिए। ओके, अब आपके लिए छोटी सी टास्क ये आ जाती है कि ये जो नेशनल पार्क्स हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ हैं या फिर बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं, इनकी कैटेगरी किस हिसाब से फाइनलाइज की जाती है। शंकर IAS की बुक उठाओ और पढ़ो उसके अंदर, ठीक है। देखो इसी तरीके से कनेक्ट कर करके पढ़ोगे ना तब तो आपकी एग्ज़ाम बहुत आसानी से क्लियर होती हुई दिखाई देगी आपको कि हाँ, क्योंकि एक रिविज़न का तरीका है ये। आगे चलते हैं। अब देखो नेक्स्ट आर्टिकल है restaurant vs Swiggy Zomato, क्यों क्या है अभी इनके बीच में। तो मुद्दा ये है कि देखो कोविड नाइन्टीन के चलते फिजिकल मूवमेंट तो लगभग सबका रुक गया, लोगों ने फिर भी खाना ऑर्डर करना बंद नहीं किया, और ऑर्डर करेंगे तो वो किसके लिए ऑप्शन, अभी ऑप्शंस दो ही अवेलेबल है बढ़िया से, अगर नाम देखो तो ऐड भी नहीं क्या आते रहते हैं, Swiggy एंड Zomato. तो इनके थ्रू जिन लोगों ने भी ऑर्डर प्लेस किए उन कंज्यूमर तो किससे कनेक्टेड है, Swiggy और Zomato के थ्रू, और रेस्टोरेंट तक ये पहुंचते हैं Zomato और Swiggy. तो ऐसे में ये कंज्यूमर है किसके, ये बताओ आप। अल्टीमेटली ये तो केवल सर्विस प्रोवाइडर्स ही हैं, वही ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स का केस आ गया ये मानो आप, ठीक है। खैर वो उस मुद्दे से आइडिया ले रहे हैं, अमेजोन ये फ्लिपकार्ट ये क्या करते हैं, मीडिएटर का काम ही तो कर रहे हैं। सेलर मैन्युफैक्चरर कोई और है, खरीदने वाला कोई और है, बस ये बीच में केवल अपनी दलाली करते हैं, एक तरीके से ये हो गया। तो हो क्या गया कि कोविड के चलते सारा जो लेन देन था कस्टमर्स का, खाने पीने की चीज़ों से लेके, वो इन Swiggy Zomato के थ्रू होने लग गया। तो इन्होंने कुछ ऐसी क, क, के मतलब एक्टिविटीज़ की जो कि लॉज का वायलेशन कंसिडर किया गया है। और इसी बात को लेकर के national restaurant association of India ने अप्रोच किया है कंपटीशन कमीशन ऑफ India को कि भाई ये जो गलत तरीके से काम करता है ना, इनके ऊपर आप लगाम लगाओ। देखो हमारे यहाँ पर कंपटीशन कमीशन ऑफ India काम क्या है कि एक फेयर मैनर में मार्केट मार्केट फोर्स काम करे, कि जिस चीज़ की क्वालिटी अच्छी है उसकी डिमांड अगर ज़्यादा हो रही है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर आप मैनिपुलेशन करना शुरू कर देते हो तो वहाँ पर कंपटीशन कमीशन ऑफ India एक कुछ रेस्ट्रिक्शंस, कुछ कदम उठा सकता है कोई भी कंपनी या किसी भी एंटिटी के अगेंस्ट में। तो एन आर ए आई ने ये कहा है कि इन्होंने कंपटीशन के लॉज जो हैं उनको वायलेट किया है, जिसमें एक तो ये कि डेटा को मास्क कर दिया। मास्क का मतलब हो गया कि स्वीडी Swiggy और Zomato आपने अपने मोबाइल में डाउनलोड कर रखा है और आपने कुछ ऑर्डर देना है, मान लो कि पनीर की सब्जी आप मंगाना चाह रहे हो, तो ऐसे में आप उस प्लेटफॉर्म को ओपन करोगे, ओपन करने के बाद में आप वहाँ पर शुरुआत करते हो, तब क्या होता है आपकी डिटेल मांगी जाती है कि आप कौन हो, कहाँ पर रहते हो, आपका मोबाइल नंबर, वो सारी डिटेल आपकी पर्सनल यहाँ पर डाल देंगे। अब आप यहाँ पर चूज़ करोगे, यहाँ पर एनलिस्टेड जो कोई भी रेस्टोरेंट है कि हाँ मुझे इस पर्टिकुलर एक रेस्टोरेंट से परचेज़ करना है, तो उस रेस्टोरेंट को चूज़ करके आपने अप्लाई किया, तो अब उस रेस्टोरेंट के पास में ये Swiggy का एजेंट जाएगा, वो इंडिविजुअल जो सप्लायर है, डिलीवरी बॉय, वो वहाँ पर जाएगा और बोलेगा कि भाई लाओ ये ऑर्डर आया है, और उनके पास में भी अपडेट चला जाएगा रेस्टोरेंट वाले, वो तैयार रखेंगे और Swiggy वाला लेकर के और उसको आ जाएगा। अब इसमें जो मेन कॉमन प्लेटफॉर्म है वो क्या है, वो केवल एक एप्लीकेशन, वो Zomato है या फिर Swiggy है। तो अब आप बताओ क्या इस रेस्टोरेंट वाले मालिक के पास में इस यूज़र का डेटा पहुंचा? पहली बात तो ये। दूसरा, इस डेटा को यहाँ पर Swiggy प्लेटफॉर्म ने ही मास्क कर दिया, मतलब हाइड कर दिया या फिर उसको मैनिपुलेट कर करके यहाँ पे दिखा दिया। जैसे मान लो कि इधर एक्स वाई जेड नाम के बंदे ने ऑर्डर बुक किया और यहाँ पर नाम यहाँ पर भेज दिया इस रेस्टोरेंट मालिक के पास में जहाँ से वो कलेक्ट करनी है पनीर की सब्जी, वहाँ पर ऑप्शन वहाँ पर भेज देगा कि भाई आपके पास में वन टू थ्री फोर करके एक मैसेज आया हुआ है, और वो जो डिलीवरी बॉय है वो वहाँ पर बोलेगा कि हाँ जी वन टू थ्री फोर का ऑर्डर आया, जी आया है, लाओ दो।
तो यहाँ पर क्या हो गया कि डेटा किसके पास रह गया, Swiggy और Zomato के। और आपको पता ही है data is a new fuel. अगर ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की बात करो तो एक तो बोला गया है कि ये मास्किंग बहुत करते हैं डेटा को, दूसरा एग्जॉर्बिटेंट कमीशन कमाते हैं रेस्टोरेंट से, कि ये बोल दिया जाता है रेस्टोरेंट्स को कि भाई आपका फिजिकली तो पेंडेमिक के टाइम पे कुछ सेल हो नहीं रहा है, तो आप ये बताओ कितना कमीशन दोगे, एक पनीर की प्लेट के ऊपर कितना दोगे। तो एक रेस्टोरेंट ए वाला बोलता है कि भाई एक प्लेट के ऊपर पंद्रह रुपये दे दूंगा, दूसरा बोलता है कि नहीं मैं बीस रुपये दे दूंगा। तो ऐसे में आप बताओ ये Swiggy और Zomato वाले थोड़े बहुत पार्शियलिटी करेंगे कि नहीं, इस बीस रुपये कमीशन देने वाले रेस्टोरेंट को ऊपर ही ऊपर रैंकिंग में दिखाएंगे कि नहीं। बोले ये एक वायलेशन है, तो कॉम्पिटिशन को वायलेट कर रही है ये कंपनीज। तो ये चीज़ एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस कंसिडर की गई और इसी बात को लेकर के National Restaurant Association of India, ये क्या है, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के पास पहुंच गया कि भाई इन पे लगाम लगाओ, ये अपनी मनमानी करने लग गए हैं। और दूसरी तरफ ये बहुत सारा इस तरीके के कोशिशें करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा डिस्काउंट देना, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा कमीशन कौन दे रहा है, उन रेस्टोरेंट्स को ज़्यादा हाईलाइट करते हैं, बाकियों को ये डाउन कर देते हैं। तो क्या ये फेयर कंपटीशन वाला काम हुआ? तो देखो ये अभी तक तो बात पहुंची है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के पास में, रिस्पॉन्स अभी तक Swiggy और Zomato ने ऑफिशियली कुछ दिया नहीं है। और कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया भी इस बात के ऊपर अब देखो पूरी जान, वो कहते हैं ना इन्वेस्टिगेशन होगी, फिर उसके बाद में आगे प्रोसीडिंग्स होगी, क्या होता है क्या नहीं। अभी फिलहाल तो मुद्दा कंप्लेन के तौर पे रजिस्टर हुआ है, ये है, समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है C.Sankaran Nair के ऊपर अभी मूवी बनाई जाएगी। आ, बताया बोला है करण जौहर जो फिल्म प्रोड्यूसर है, डायरेक्टर है, उन्होंने। तो इन्होंने जो हम इंडिपेंडेंस की हमारी स्ट्रगल थी उस टाइम पर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। ये लॉयर भी रह चुके थे उस टाइम पे और कांग्रेस के प्रेसिडेंट भी रहे हुए हैं, और साथ में इनकी तीसरी ड्यूटी थी जज भी रह चुके थे ये मद्रास हाई कोर्ट के अंदर। तो ऐसे में इनके ऊपर बायोपिक प्लान हो रही है, तो ये एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी हो जाती है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर फिल्म अब बात करें कंटेक्स्ट, तो ये मैंने बता दिया, करण जौहर फिल्म मेकर, उन्होंने अनाउंस किया है कि वो एक बायोपिक बायोपिक प्रोड्यूस करेंगे सर चतुर संकरन नायर, C.Sankaran Nair के ऊपर, जो कि मद्रास हाई कोर्ट में लॉयर भी थे और वहाँ पर जज भी रह चुके हैं, जिन्होंने इंग्लैंड के अंदर 1924 में केस लड़ा था, जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ था, उसमें जब पंजाब के उस टाइम पे लेफ्टिनेंट गवर्नर हुआ करते थे माइकल ओ डायर, तो उनके अगेंस्ट में। तो देखो ये बात जो ये मूवी जो बन रही है ना, ये मूवी बनेगी एक बायोग्राफिक बुक के ऊपर। उस बुक का नाम है the case that shook the empire. इस आर्टिक इस बुक को लिखने वाले जो राइटर हैं वो बेसिकली नायर के ग्रेट ग्रैंडसन हैं रघु पालत, और उनकी वाइफ है पुष्पा पालत। उन्होंने मिलके ये राइट बुक लिखी है। तो देखो कई बार क्वेश्चन आ जाते हैं यूपीएससी प्रीलिम्स में, ठीक है, कि इसी से रिलेटेड, या हमने जो कंटेक्स्ट देखा ना एक बार आया था एम रामानुजन के ऊपर मूवी बनी थी उस टाइम पे, इन्फिनिटी समथिंग ऐसे करके, तो उस टाइम पे वो मूवी हाईलाइट थी, न्यूज़ में थी। तो ऐसे में इसी तरीके से ये जो न्यूज़ है इसमें एक एक लाइन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, कम से कम ये इंट्रोडक्शन। नायर जो है वो देखो इंडियन नेशनल कांग्रेस की शुरुआत की बिल्डिंग में पार्टिसिपेट भी कर चुके हैं और उन्होंने 1897 में कांग्रेस की प्रेसिडेंटशिप भी की थी। ओ डायर की बात करें वर्सेस नायर का ये केस था, इस केस में देखो मुद्दा तो जलियांवाला बाग हत्याकांड था ही। अब वहाँ पर जजेस जो बैठे थे कौन थे, इंग्लिश लोग ही थे, तो वो तो टिल्टेड थे किसकी तरफ कि हाँ डायर को कैसे भी बचाना है, ठीक है। पर नायर जो थे वो लगातार अपनी तरफ से पूरे एविडेंसेस डाल रहे थे। तो वो जो पूरा कोर्ट में डिबेट था ना, उस कोर्ट के डिबेट को यहाँ पर पिक्चराइजेशन में किया जाएगा। इवन आप देखो 1922 में एक बुक आई थी गांधी एंड एनार्की, क्योंकि गांधी जी ने क्या किया था, एनार्की का मतलब हो गया कि किसी का कोई रूल नहीं, और गांधी जी ने जो मास मूवमेंट में पार्टिसिपेशन के लिए लोगों को एनकरेज किया था, जैसे non cooperation movement, civil disobedience movement, ये ऐसे मूवमेंट थे जिनके चलते बहुत लोग रोड पर उतर गए थे, सत्ता को मान ही नहीं रहे थे उस टाइम पे कि रूल किसका है। तो उस चीज़ को लेकर के गांधी जी को भी क्रिटिसाइज़ किया था इन्होंने, ऐसी बात नहीं है नायर साहब ने, पर वही बात है यहाँ पर जो मुद्दा है वो ये कि केस जो चल रहा था जलियांवाला बाग को लेकर के, उस केस में इन्होंने डिफेंड करना शुरू किया था, क्योंकि उधर तो आपको पता ही है कि सारी जो भी कमेटी स्टैब्लिश हुई थी, जहाँ तक मुझे ध्यान है हंटर कमेटी स्टैब्लिश हुई थी, तो उसने तो बिल्कुल क्लीन चिट दी थी। कांग्रेस ने ये बोला था कि बहुत सारे हज़ार से ज़्यादा लोगों की डेथ हुई है, ये सारे डिस्क्रिपेंसीज बहुत सारी थी, ठीक है। लॉयर और जज के तौर पे इन्होंने काम किया है। बाकी तो देखो इन्होंने और भी अच्छे से पार्टिसिपेशन लिया हुआ है। मद्रास में एक केस आया था 1897 में कि इंटरकास्ट मैरिज और इंटर रिलीजियस मैरिजेस को इन्होंने अपहेल्ड किया था 1908 में, जब ये आ, देखो 1897 में ये कांग्रेस के प्रेसिडेंट बने थे, यंगेस्ट, नंबर वन पॉइंट इनके ऊपर स्टेटमेंट। 1897 में नायर यंगेस्ट कांग्रेस प्रेसिडेंट बनते हैं। 1908 में इनको मद्रास हाई कोर्ट में परमानेंट जज के तौर पे अपॉइंट कर दिया जाता है और उसमें केस आता है बुदासना वर्सेस फतीमा। इस केस में एक रेडिकल जजमेंट दिया इन्होंने कि कोई इंडिविजुअल जो कि हिंदुइज्म में पहले था और उसने अपना धर्म परिवर्तन कर लिया और वो धर्म परिवर्तन करने के बाद में रिटर्न हिंदुइज्म में आ रहा है, तो बोलो उसको आप आउटकास्ट नहीं कर सकते हो, चाहे वो इंडिविजुअल इंटरकास्ट मैरिज करे या इंटर रिलीजियस मैरिज करे, आप बिल्कुल भी इग्नोर नहीं कर सकते हो, उनको वैलिडिटी मिलनी चाहिए। ऐसे इनके कदम थे। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स में इनका बहुत बड़ा रोल था, जब 1919 में वो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स आए थे कि इंडियंस का पार्टिसिपेशन एडमिनिस्ट्रेशन में इंक्रीज हो, इन्होंने लगातार अपनी तरफ से काम किया उस चीज़ के लिए, ठीक है। तो ये कुछ मॉडर्न हिस्ट्री के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जिनके साथ में हम इनको कनेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आप देख सकते हो ये इन्होंने अपने जो भी बातें कह दी ना उनमें कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया, चाहे ये जब वाइस रॉय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में पार्टिसिपेट भी कर रहे थे। तो ये अपने आप में बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें आ गई। जलियांवाला बाग मैसेक्री मैसेकेयर, इसके बारे में आप अच्छे से पढ़ लोगे भाई, इंपॉर्टेंट है ये, है ना। चलिए आगे चलते हैं।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है इकोनॉमी page से। इकोनॉमी page पे देखो ये है कि ओपन सोर्सिंग प्रोजेक्ट जो गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से शुरू किया है, जिसमें गवर्नमेंट का पैनल स्टैब्लिश किया गया है। अब देखो बात यह है कि ऑनलाइन रिटेलर्स के लिए इस ओपन सोर्सिंग में क्या है और क्या उनको नुकसान हो सकता है। बेसिकली कल हमने न्यूज़ देखी थी, department for promotion of industry and internal trade, उन्होंने एक ऑर्डर इश्यू किया है कि एक एडवाइजरी पैनल स्टैब्लिश किया जाएगा जो कि काम करेगा open network for digital commerce के लिए सजेशन देने का। इससे क्या होगा कि कोई भी digital commerce e commerce company अपनी मोनोपोली स्थापित ना करे। तो ऐसे में ये प्रोसेस क्या होगा वो अगर हम जानें तो इसमें आप देख सकते हो यूपीआई आप यूज़ करते हो, चाहे फ़ोन पे यूज़ करो, चाहे कोई सा भी एप्लीकेशन आप यूज़ करो, पर बेस जो है उसका वो है यूनिफाइड पेमेंट प्रोसेस इंटरफेस। तो उस केस में आपने एक प्लेटफॉर्म लिया और उस प्लेटफॉर्म को इजीली कोई भी कंपनी अपने हिसाब से डेवलप करके अपनी एप्लीकेशन के थ्रू और यूज़ कर सकती है उस प्लेटफॉर्म को बैंकिंग ट्रांजैक्शंस को कंडक्ट कराने के लिए। सेम चीज़ यहाँ पर क्या होगी कि ओ, ओ, ये जो ऑपरेशनल एस्पेक्ट है ना बहुत सारे जिन पर ये ई कॉमर्स कंपनीज काम करती है, जैसे कि सेलर को चूज़ करना, वेंडर को डिस्कवर करना, प्राइस की डिस्कवरी करना कि हाँ मार्केट में क्या प्राइस चल रही है, कितनी रेट के ऊपर हम प्रोडक्ट हमारे प्लेटफॉर्म पे बेच सकते हैं, प्रोडक्ट का कैटलॉग तैयार करना, ये सारी चीज़ें नॉर्मली अभी तक क्या है ई कॉमर्स कंपनीज खुद करती है, जैसे कि फ्लिपकार्ट, अमेजोन या फिर वो आप कोई भी दूसरी कंपनी उठा करके देख लो, इसका नाम ले लो स्नैपडील का, ठीक है, और भी बहुत सारी आपको पता आजियोज, पता नहीं कितनी घनी कंपनियां आने लग गई, आपको पता है। तो ऐसी परिस्थितियों में क्या हो गया, इन कंपनियों को ये सारे काम खुद से करने होते हैं। अब क्या होगा, ये काम एक ओपन सोर्सिंग के तौर पे एक प्लेस पे या एक सॉफ्टवेयर बेसिस पे एक वेब वेब पोर्टल पे ओपनली अवेल करा दिए जाएंगे या सॉफ्टवेयर बेसिस पे अवेल करा दिए जाएंगे। अब जो भी कंपनी पार्टिसिपेट करना चाहती है ई कॉमर्स मार्केट में India के, वो इस पर्टिकुलर सोर्स से अपने आप को कनेक्ट करके और यूज़ करना शुरू कर देगी उस डेटा को। तो नुकसान तो देखो बड़ी कंपनियों को होगा, वो कैसे, क्योंकि इस सारे कामों के लिए सेलर, वेंडर, प्राइस, इन सब के लिए उन्होंने पहले से बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट कर रखा है। तभी तो आज अमेजोन अमेजोन इतना बड़ा कंपनी बन गई। इसी तरीके से आप देखो फ्लिपकार्ट इतनी बड़ी कंपनी बन गई। तो वहाँ पर उनका क्या है, वो क्लोज सोर्स है कि वो खुद के लिए खुद का प्लान बनाते हैं और खुद के हिसाब से काम करते हैं। अब क्या होगा कि एक कॉमन प्लेटफॉर्म बना दिया जाएगा और उस कॉमन प्लेटफॉर्म के ऊपर vendor, seller, price discovery, product catalogue, ये सारे के सारे एक जगह पे पड़े होंगे। अब जिस कंपनी को भी पार्टिसिपेट करना है वो इस कैटलॉग और इस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म से एक्सेस कर सकता है और अपने प्रोडक्ट तैयार करो और बेचो भाई। अब तो ये चीज़ की जा रही है। तो यूपीआई वाला जो कॉन्सेप्ट है ना, उसके ऊपर ये काम करने वाला है, उसी चीज़ के ऊपर। मेंबर्स देखो इसके अंदर कौन कौन से हैं, ट्राई के मेंबर हैं, ठीक है, इसके जो इसको चेयर कौन कर रहे हैं, ये जो अभी हमने पैनल की बात की है, ये है चेयरमैन है ट्राई के चेयरमैन है आर एस शर्मा, ठीक है, फॉर्मर चेयरमैन रह चुके हैं। इसके अलावा नंदन नीलेकनी जी जो कि नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन हैं इन्फोसिस के, वो भी मेंबर हैं। इसके अलावा quality control, quality council of India, ये बहुत इंपॉर्टेंट एंटिटी है क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया, इसके ऊपर यूपीएससी प्रीलिम्स में एक बार क्वेश्चन आया हुआ है। तो ये एंटिटीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं, इनको बिल्कुल भी इग्नोर ना करें। ये सारे मेंबर्स हैं देखो और भी। ओके, तो मुद्दा आपको समझ में आ गया। तो इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं कि भाई ओपन सोर्सिंग और क्लोज सोर्सिंग का मतलब क्या होता है। ओपन सोर्सिंग का मतलब कि आपको बिना कोई हिचक के कोई भी कंपनी उस open sources, open source platform को एक्सेस कर सकती है। इसका एग्जाम्पल देखो बढ़िया, एप्पल का आईफोन आप यूज़ करो, ठीक है, तो इसमें आईओएस ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, ये एक क्लोज सोर्स है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर जो कुछ भी चेंज करना होगा वो केवल और केवल एप्पल खुद का करेगा। अब दूसरी तरफ गूगल की बात करो, गूगल क्या है, एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम पे काम करते हैं। तो इन एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम के जो सॉफ्टवेयर्स हैं, आप उनको कोई भी कंपनी अपने हिसाब से चेंज करके अपने हार्डवेयर के हिसाब से चेंज कर सकती है। जैसे कि सैमसंग अपने हिसाब से डालती है, शियोमी अपने हिसाब से, वन प्लस अपने हिसाब से, तो मॉडिफाई कर लेती है ना अपने हार्डवेयर के हिसाब से। तो वो चीज़ें एप्पल के आईओएस के लिए अप्लाइड नहीं है। तो एप्पल का आईओएस तो हो गया क्लोज सिस्टम, और ये जो एंड्रॉयड सिस्टम है ये क्या हो गया आपका ओपन सोर्स। तो यही चीज़ आप अप्लाई करोगे ओएनडीसी में, समझ गए होंगे यहाँ तक। फिर आगे देखो डीपीआईआईटी का ये इंटेंशन इस तरीके से क्या है। देखो बात ऐसी है कि किसी भी एक कंपनी की मोनोपोली ना हो, एक कंपटीशन वाला मार्केट हम क्रिएट करें, उसके लिए ये सारी कोशिशें की जा रही है, ठीक है। तो सप्लायर हो गया, एफिशिएंसीज इन लॉजिस्टिक्स, कि हाँ मटेरियल को उठाने में या फिर लाने ले जाने में, उसको मेंटेन रखने में सामान को वो प्रॉब्लम नहीं आए, और कंज्यूमर की वैल्यू होगी। देखो मेन चीज़ ये है, ठीक है। कंज्यूमर को हमें देखो कंपटीशन में फ़ायदा होता है, जितना अच्छा कंपटीशन उतना ज़्यादा फ़ायदा रहता है कंज्यूमर्स को। आगे चलते हैं, ये पैनल का नाम आप ज़रूर देखोगे भाई, ये इंपॉर्टेंट हो गया एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है ना। आगे चलते हैं। नेक्स्ट देखो न्यूज़ ऐसी है कि पावर मिनिस्ट्री ने अभी कुछ क्लैरिफिकेशन दिए हैं, जिसमें ये कहा है कि जो डिस्कॉम्स हैं, डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं इलेक्ट्रिसिटी वाली, वो बिल्कुल फ्री है कि वो पावर परचेज पैक्ट को ख़त्म कर सकती हैं जैसे ही वो टर्म एंड हो जाए। इसका मतलब एक छोटे से एग्जांपल से समझो तब आपको समझ में आ जाएगा कि पावर परचेजिंग पैक्ट होता क्या है। बेसिकली यहाँ पर ये रहा, एक कंपनी है डिस्कॉम कंपनी जिसका नाम है B S E S Yamuna powers. ये पावर डिस्ट्रीब्यूशन का काम करती है, ओके, और NTPC limited power generation का काम करती है। मतलब ये तो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है यहाँ पे और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन होता है। तो इन्होंने जिस जिसने प्रोड्यूस किया एनटीपीसी, उसके साथ में बीएसईएस यमुना पावर ने क्या कर लिया, एक पैक्ट कर लिया कि हम पाँच साल तक आपसे इलेक्ट्रिसिटी खरीदेंगे और ये भाव रहेगा यूनिट का। तो ये क्या हो गया, पावर परचेजिंग पैक्ट। और टाइम फिक्स हो गया। अब वो पावर परचेजिंग पैक्ट का अगर टाइम कंप्लीट हो जाता है तो ऐसे में अब ये बी एस सी एस जैसी जो कंपनीज है, डिस्ट्रीब्यूशन डिस्कॉम कंपनीज है, ये चाहे कि हम इस पैक्ट से बाहर निकलना चाहते हैं तो पावर मिनिस्ट्री ने इसी को क्लियर किया है कि निकलना चाहो तो आराम से निकल सकते हो, कोई आपके ऊपर दबाव नहीं है। और ये चीज़ कौन रेगुलेट करता है? सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन। ये कल परसों भी आई थी बॉडी न्यूज़ में, लिखा होगा नोट्स, आपने नहीं लिखा तो नोट्स बना लो, रिवाइज करो। ओके, मेन चीज़ इतनी थी, ज़्यादा कुछ काम की नहीं है इसमें। और बेंचमार्क बॉन्ड यील्डिंग की बात करें तो देखो 10 साल का जो बॉन्ड रिलीज होता है उसकी जो यील्डिंग है वो 6.18% तक पहुंच गई है। बॉन्ड यील्ड का मतलब आप ये मानो कि बॉन्ड बॉन्ड यील्ड, यील्ड का यील्ड अच्छा है, इसका मतलब रिटर्न अच्छा मिलेगा, इसका मतलब हो गया बॉन्ड। बॉन्ड क्या है जी? डेट मार्केट इंस्ट्रूमेंट। उधार लेने के लिए बड़ी बड़ी कंपनियां, सरकारें क्या करती हैं, बॉन्ड मार्केट में बॉन्ड रिलीज कर देती हैं। अब इसमें भी बेंचमार्क बॉन्ड जो होता है वो 10 साल के टेन्योर के लिए रिलीज होता है, एक जो स्टैंडर्ड माना माने तो, वैसे तो वेरिएशन रहता है अलग अलग, पर 10 साल स्टैंडर्ड माना जाता है। तो उसकी बॉन्ड यील्डिंग राइज हो रही है, इसका मतलब क्या हो गया, इन्वेस्टर्स के लिए अट्रैक्शन का कारण बन जाएगा ये। अब इन्वेस्टर्स क्या करेंगे, डेट मार्केट में, उधार वाला जो मार्केट है ना, उसमें इन्वेस्ट करना शुरू कर देंगे और वहां से ब्याज कमाएंगे या फिर जो कुछ भी उनका मुनाफा बनेगा वो कमाएंगे। और इसका हर्जाना किसको भुगतना पड़ेगा, इक्विटी मार्केट को। शेयर्स में जिन लोगों ने पैसा लगा रखा है वो शेयर्स को बेच करके और डेट मार्केट की तरफ अट्रैक्ट होना शुरू हो जाएंगे। तो इक्विटी मार्केट को इससे लॉस होता है और डेट मार्केट को इससे फायदा होता है। समझ गए? तो ये क्वेश्चन कई बार बन जाता है कि बॉन्ड अगर यील्ड कर रहा है, यील्ड अगर राइज हो रही है तो उससे शेयर मार्केट में क्या असर जाएगा या इक्विटी मार्केट में क्या असर जाएगा, तो वहां पर इन्वेस्टमेंट कम हो जाएगा, ध्यान रखना आप, ठीक है। बाकी तो देखो इस पेपर पे और तो कोई मुझे इतनी इंपॉर्टेंट न्यूज़ लगी नहीं। चाइना देखो लगातार कंपनियों पे लगाम लगाने की कोशिश कर रहा। अब शायद चाइना पता नहीं क्या दिमाग में चल रही है अभी कि अभी ग्लोबल जितने भी प्लेटफॉर्म्स हैं जो चाइना को यूँ लगता है कि चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी के अगेंस्ट में कुछ कदम उठा सकते हैं। एक तो देखो हांगकांग वाला मुद्दा आपको पता है, वहाँ पर डेमोक्रेसी को बिल्कुल ख़त्म करने की जचा रखी है चाइना ने, और उसी तरह उसी तरफ ध्यान देते हुए दीदी करके एक ग्लोबल प्लेटफॉर्म है उस लिस्टेड कंपनी को बंद कर रहे हैं, सुपरविजन ज़्यादा करना शुरू कर दिया, मॉनिटरिंग मॉनिटरिंग। तो ये कंजर्वेटिव स्टांस है। बाकी तो देखो अपने अपनी पॉलिसीज़, अपने अपने कदम। बाकी चाइना ने देखो ग्लोबल जो सप्लाई चेन है ना उसका बहुत फ़ायदा उठाया खुद की ग्रोथ को रजिस्टर करने में, ठीक है ना। तभी तो हम भी तो हमारे लिए भी तो यही सजेशन देते ना कि एक्सपोर्ट राइज हो जाएगा ना, तब आप देखो कि उस टाइम पर कितना अच्छे से परफॉर्म करती हैं इंडियन कंपनीज, ठीक है, इंडियन इकोनॉमीज। तो ये कुछ था इकोनॉमी page से। अब ले लेते थे बचे हुए न्यूज़पेपर की समरी जिसमें वर्ल्ड पेज पर ऐसा कुछ बचा है वो देखते हैं।
वर्ल्ड पेज पे फर्स्ट न्यूज़ है कि कंट्रीज़ अब धीरे धीरे अपने कॉन्सुलेट्स को बंद कर रहे हैं नॉर्दर्न अफगानिस्तान से। वजह कि तालिबान लगातार वहाँ पर अपनी पकड़ बनाए जा रहा है, भाग रहे हैं देश। इंडिया ने क्या कहा है कि हम मॉनिटर करेंगे सिचुएशन को, देखेंगे कि क्या सिचुएशन रहती है। और ये मैं इसको बहुत बहुत मेरे ओपिनियन में मैं इसको बहुत सही मानता हूँ, कारण कि अगर इंडिया वहाँ से भागता है यूएसए की तरह, मान लो कि भाई तालिबान का आ रहा है भाग जाएं, भाई यूएसए या फिर ये नेटो के जो कंट्रीज़ हैं इनका क्या लेना देना है, बॉर्डर तो हमारी शेयर होती है ना। अफगानिस्तान में इंस्टेबिलिटी आती है तो उसका हर्जाना इंडिया को भुगतना पड़ता है, जो कि नाइनटीन नाइन्टीज़ के टाइम में हमने भुगता है। ये जो कश्मीरी पंडितों को वहाँ से भगाया गया था वो आज भी रीसेटल नहीं हो पा रहा है वहाँ पे। उसके पीछे वो नाइनटीन नाइन्टीज़ में अफगानिस्तान में इंस्टेबिलिटी थी जहाँ पे तालिबान का हाथ आ गया था वहाँ पे। तो अब क्या है, तालिबान एक रियलिटी है, यूएसए ने बाकी वर्ल्ड की बड़ी बड़ी पावर्स ने अपनी पूरी ताकत लगा दी। तालिबान ने ही यूएसएसआर को भगाया था, मतलब जब वो ए, ए, मुजाहिदीन नाम से चला करते थे, फिर तालिबान के नाम से जब कॉन्स्टिट्यूट हो जाता है एक ऑर्गेनाइजेशन, उसने फिर बाद में यूएसए की नाक में दम कर दिया। बीस साल हो गए, हालत ख़राब कर दी, मुक्की खानी पड़ी है, निकल गया यूएसए अब चुपचाप वहाँ से। चुपचाप तो क्या निकला, परेशान होकर के। तो ऐसे में अब इंडिया जल्दबाजी नहीं कर रहा है कि किसी के हाथ में भी पावर हो, हमें एंगेजमेंट्स तो रखनी पड़ेगी। और तालिबान को जब वेस्टर्न कंट्रीज ही रिकॉग्नाइज कर रहे हैं तो हमें भी रिकॉग्नाइज करने से पीछे नहीं जाना चाहिए। अगर वाकई में तालिबान के हाथ में पूरी सत्ता आती है तो हम इग्नोर करके क्या कर सकते हैं? वही, ये तो वही बात हो गई कि कबूतर के सामने बिल्ली आई और उसने आंख बंद कर ली, तो क्या कबूतर भाग गया? बिल्कुल भी नहीं। वो वाली चीज़ आ गई, समझ गए। इसके अलावा देखो रशिया का प्लेन जो था क्रैश हो गया। कोविड नाइन्टीन को लेकर के पता ही है आपको, चाइना को सब आड़े हाथों ले रहे हैं, तो पॉलिटिक्स खेली जा रही है अब। चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी ने के जो लीडर हैं अभी, कौन है जी, शी जिनपिंग, उन्होंने ये कहा है कि आप लोग सुनो मत, वर्ल्ड के अंदर चाइना के अगेंस्ट में एक नैरेटिव क्रिएट किया जा रहा है जो कि बहुत ही गलत है, आ, कि कोविड को हमने जानबूझ के फैलाया है वो समथिंग। तो अब वो तो टाइम बताएगा, बाकी तो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना को सौ साल हो गए, वो हमने देख लिया। पाकिस्तान के पंजाब प्रोविंस के अंदर पहली पब्लिक सेक्टर स्कूल खोली गई है ट्रांसजेंडर्स के लिए। हांगकांग में कम्युनिस्ट पार्टी की पकड़ को बढ़ाने के लिए लगातार कोशिशें की जा रही है। पेरेंट्स को, टीचर्स को ये कहा जा रहा है कि आपके जो बच्चे हैं उन पर नज़रें गड़ा करके रखो, अगर कोई भी लॉ एंड ऑर्डर को ब्रेक करता है तो आप हमें बताओ। वही बात है हांगकांग में देखो डेमोक्रेसी को मारा जा रहा है वहाँ पे। इसके अलावा इजराइल में एक कानून लाया गया था जिसमें यह था कि अगर कोई इंडिविजुअल इजराइल का है और उसकी शादी पैलेस्टीनियन लड़की से होती है तो ऐसे में पैलेस्टीनियन लड़की को सिटीजनशिप नहीं दी जाए, ऐसा लॉ कानून बिल इंट्रोड्यूस किया गया था इजराइल की पार्लियामेंट में, पर वहाँ पर पार्लियामेंटेरियंस ने उसको स्ट्रक कर दिया, बिल्कुल मना कर दिया, बोले ये कानून पारित नहीं होना चाहिए। तो ये मुद्दा था। म्यांमार में आपको पता ही है मिलिट्री का रूल चल रहा है, पुलिस और मिलिट्री दोनों ने मिलकर के म्यांमार के डॉक्टर्स पर अटैक करना शुरू कर दिया, जो कि बहुत दुखद है, गलत बात है।
स्पोर्ट्स पेज पे देखो तो जो यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पर आप देख सकते हो Gopi opts out of Tokyo to make space for Indonesian coach. तो पुलेला गोपीचंद जिन्होंने दो ओलंपिक मेडल दिलाए हैं हमें, ठीक है, बैडमिंटन की बात करें तो एक तो दिलाया था साइना नेहवाल ने जब उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था लंदन ओलंपिक्स में, ठीक है, और एक पीवी सिंधु जिन्होंने सिल्वर मेडल जीता था रियो रियो गेम्स के अंदर। अब उन्होंने क्या है अपने आप को ऑप्ट आउट इसलिए किया है कि टोटल पाँच मेंबर्स की असिस्टेंट स्टाफ जा सकता था, तो ऐसे में अगर गोपीचंद जाते तो फिर इंडोनेशिया की जो मेन कोच थी बैडमिंटन के वो नहीं जा पाते, तो ऐसे में खुद को पीछे ले लिया, ठीक है। ये चीज़ें यहाँ पर है, देख लेना आप, बता दी मेन चीज़ तो और तो कुछ है नहीं। बाकी तो विम्बलडन की बात करो, कर्बर आगे बढ़ रही हैं लगातार, ये तो जो जीतेगी तब देखेंगे, ग्रैंड स्लैम्स में से एक है, ठीक है, ग्रास कोर्ट पे खेला जाता है। इधर देखो कोविड नाइन्टीन से सात नए सात जनों की इन्फेक्शन मिला है कोविड नाइन्टीन का इंग्लैंड के क्रिकेटर्स में। तो देखते हैं इंडिया के साथ में जो सीरीज़ होगी उसमें क्या कैसा टीम उतारते हैं, इतना कुछ काम का नहीं है। इसके अलावा एक न्यूज़ बच रही है वो राजस्थान वाली, वो देखते हैं। लास्ट आर्टिकल आज की न्यूज़ का कि जयपुर की लड़की है एक इलाक्षी, वो वर्ल्ड चेस वर्ल्ड चेस चैंपियनशिप में अंडर 14 ग्रुप को ग्रुप में ग्रुप को ग्रुप में इंडिया को रिप्रेजेंट करेगी, ठीक है, जिसमें आप देख सकते हो अंडर 19 में इनकी परफॉर्मेंस जो थी अभी जो गर्ल्स चेस चैंपियनशिप ऑफ 2021 में, जो कि ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के द्वारा 19-21 को जून में वो ऑर्गेनाइज किया गया था, तो एलाक्षी ने अच्छा परफॉर्मेंस दिया था। तो पॉइंट यह है कि अब गर्ल्स चेस टीम को वो इंटरनेशनल चेस फेडरेशन का जो ऑनलाइन कैडेट कंपटीशन होगा ना, यूथ वर्ल्ड कप टूर्नामेंट, उसमें पार्ट रिप्रेजेंट करेंगी ये इंडिया को। तो ये पहला पैराग्राफ इंपॉर्टेंट है, बाकी कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, ठीक है। तो डिस्कशन में इतना ही है। Thank you very much for watching this video.